नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Anshu Kumar Singh और आप देख रहे हैं Anshu Creative. हमारे और आपके चैनल पे हम दोनों का स्वागत है दोस्तों। दोस्तों आज हम बात करने के लिए आए हैं स्टेनलेस स्टील के गेट के बारे में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि आजकल के टाइम पे स्टेनलेस स्टील का गेट एक फैशन हो गया है, क्योंकि लोगों को क्वालिटी के बारे में पता हो ना हो, लेकिन लोग स्टेनलेस स्टील का गेट लगाते हैं। और उसमें सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट रीजन होता है रीज़न होता है कि इसका मेंटेनेंस खर्चा जो है वो आगे चल के ज़ीरो हो जाता है, क्योंकि इसमें ना तो आगे चल कोई पेंट होना है, ना आगे चल कुछ काम होना है। एक बार लगा दिया उसके बाद कोई दिक्कत नहीं इसमें। लेकिन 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 लगाते टाइम पे आपको ज़रूर ध्यान रखना है कि इसकी क्वालिटी का, क्योंकि दोस्तों बहुत बार लोगों को पता ही नहीं होता है इसमें क्वालिटी क्या आती है, क्या कौन सी क्वालिटी ख़राब आती है, कौन सी क्वालिटी अच्छी आती है। तो इसलिए दोस्तों ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वाला है। खासकर मैं इस वीडियो में आपको स्टेनलेस स्टील का जो भी आप गेट लगाने वाले हो उसका कॉस्ट क्या पड़ने वाला है ये आपको इस वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। लेकिन उससे पहले मैं आपसे चाहूंगा कि नीचे लाल कलर बटन दबा के सब्सक्राइब कर ले और सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल बजाना बिल्कुल ना भूलें। उसका बेनिफिट क्या होगा, इस तरह की जो भी नॉलेजफुल वीडियो होगी वो सीधी सीधी आप तक जरूर पहुंचेगी। अब बात कर लेते हैं स्टेनलेस स्टील के गेट के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है दोस्तों। स्टेनलेस स्टील का जब भी हम गेट लगवाने वाले होते हैं तो ऐसे में बहुत बार हम लोगों को नॉलेज नहीं होता है कि हम कौन से स्टील का गेट लगवाएं, क्योंकि दोस्तों स्टेनलेस स्टील में मैक्सिमम यूज होने वाले स्टील दो ग्रेड के हैं, 202 और 304। ये सबसे इंपॉर्टेंट है और इन दोनों में कॉस्ट का डिफरेंस भी अच्छा खासा होता है। काफ़ी बार क्या होता है, चाहे हम रेलिंग लगाने वाले हों चाहे हम गेट लगाने वाले हों, जो ये काम करवाते हैं लेबर या फिर ठेकेदार, तो ऐसे में क्या करते हैं वो 304 के बीच में 202 मिक्स करके लगा देते हैं, खासकर जॉइंट्स पे। और वहाँ पे क्या होता है हम लोगों को पता भी नहीं चलता कि दिखने में दोनों सेम है, पता भी नहीं लगता और वहाँ पे हमें घाटा भी हो जाता है और अच्छे खासे कॉस्ट का डिफरेंस होता है, अच्छा खासा बेनिफिट और अच्छा खासा बेवकूफ़ बनाया जाता है वो, और ठेकेदार या फिर लेबर वो आपको बेवकूफ़ बना के चला जाता है और वो अच्छा खासा पैसा आपसे ले भी लेता है और असली अच्छा मटेरियल लगाता भी नहीं है। अब इसमें इतना 202 और दो तीन सौ चार में इतनी बड़ा डिफरेंस क्या है? सबसे बड़ा डिफरेंस है कि 202 में आपका एटमॉस्फेयर का मॉइस्चर का कनेक्शन होते ही कुछ टाइम के बाद जंग लगना चालू हो जाता है, जो कि बहुत बड़ी दिक्कत है। आपने अगर पैसा खर्चा किया है अच्छा खासा तो उसमें आप लंबे से लंबे टाइम वो अच्छा रहे, चमकता रहे, तो आप 304 का पैसा दे रहे हो तो 202 ग्रेड कभी भी मत लगवाओ। और ऐसे में 202 ग्रेड को चेक करने के लिए बहुत सारी ट्रीटमेंट्स हैं। सबसे पहली बात, कभी भी एसएस का स्टील लगवाते हो तो अनब्रांडेड मत लगवाओ। और प्लस इसको चेक करने के लिए केमिकल आता है जिसके मैंने प्रॉपर ट्रीटमेंट के बारे में मैंने एक वीडियो में बताया हुआ है, मैं उसका लिंक आपको आई बटन में दूंगा, वो वीडियो जरूर देखें आप, क्योंकि वो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है जिससे कि आप चेक कर सकते हैं। एक ब्रांडेड कंपनी का स्टेनलेस स्टील लेंगे तो उसमें आपको सबसे अच्छी बात, आपको हर एक कुछ दूरी पे आपको किस ब्रांड का है उस ब्रांड का नाम दिया जाएगा, प्लस किस ग्रेड का है उस ग्रेड का नाम दिया जाएगा, प्लस स्टेनलेस स्टील में क्या डेंसिटी, सब कुछ उसमें डिटेल दिया जाता है। और ब्रांड वाले पाइप में आपको जल्दी ठगा नहीं जाएगा। अब बात कर लेते हैं यहाँ पे मजदूरों से जब जो हमें धोखा देते हैं, खासकर जहाँ पे आप जॉइंट्स होते हैं, काफ़ी बार क्या होता है हमें जब बैंड होता है रेलिंग में या फिर गेट में, काफ़ी बार एक लंबी पाइप आती है और लंबी पाइप पूरी नहीं हो पाती है, तो वहाँ पे हम जॉइंट्स देते हैं। तो वहाँ जॉइंट्स में बहुत बार क्या क्या जाता है कि वहाँ पे हम नॉर्मली हमने 304 का लगवा रहे हैं तो 202 का बीच में कनेक्शन डाल करके काम कर लिया। ऐसे में क्या हो गया, में कॉस्ट का डिफरेंस हो, हो जाता है, जो उस कारण से बहुत अच्छा बेनिफिट उठा लेता है कोई भी लेबर या कोई भी मिस्त्री या कोई भी ठेकेदार। अब इनका कॉस्ट का रेट क्या पड़ता है किसी भी गेट का या किसी भी रेलिंग का, स्टेनलेस स्टील का, यहाँ पे कॉस्ट का जो भी डिफरेंस है वो इसके वजन के ऊपर पड़ता है। अगर आप 202 ग्रेड का स्टील लगवा रहे हो तो वहां पे आपको ढाई सौ रुपये केजी के हिसाब से लगेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ढाई सौ रुपये केजी के हिसाब से लगेगा 202 ग्रेड का। अगर आप वहीं पे 304 ग्रेड का लगवा रहे हैं तो ऐसे में आपको 304 ग्रेड का कॉस्ट जो पड़ेगा साढ़े तीन सौ रुपये पर केजी के हिसाब से पड़ेगा। स्टेनलेस स्टील का दाम आपको केजी के हिसाब से ही पड़ता है मैक्सिमम हर जगह पे। बाकी अगर कुछ अलग है, कुछ डिफरेंस है, तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके आप जरूर बताइएगा कि आपकी, आपके किसी सिटी में या किसी प्लेस पे केजी के हिसाब से नहीं, कुछ इस पैटर्न के हिसाब से लग रहा है, तो मुझे कमेंट बॉक्स, कमेंट बॉक्स में लिख कर जरूर बताएं। अब केजी के हिसाब से रेट पड़ता है, तो ऐसे में आप देख रहे हैं यहाँ पे 250 और 350, अच्छा खासा 100 रुपए का डिफरेंस है, और ये अगर बड़े क्वांटिटी में लगता है तो अच्छा खासा डिफरेंस हो जाता है कॉस्ट में। तो इसलिए इस बात का जरूर ध्यान रखें कि आपका अच्छा मटेरियल अच्छे क्वालिटी में सब कुछ लगे। आपको जैसे कि कॉस्ट पता लग गया, आप स्टेनलेस स्टील को जब भी 202 लगाते हैं, 304 लगाते हैं, आप इसमें थोड़ा सा अगर आपको लगाना है पैसे की कमी की वजह से, तो यहाँ पे थोड़ा सा क्यूएस ले सकते हैं। आप इसको कोशिश कीजिए ऐसी जगह पे जहाँ पे मॉइस्चर, जहाँ पे पानी का प्रभाव कम पड़ रहा हो, बरसात का धूप का प्रभाव कम पड़ रहा हो, तो ऐसे में ऐसी जगह घर के अंदर की साइड अगर आपको स्टेनलेस स्टील कहीं लगाना है तो वहां पे आप लगा सकते हैं। आउटर साइड में मैं आपको कभी सजेस्ट नहीं करता हूं। इससे बढ़िया आप अगर टीएमटी स्टील का या स्टील नॉर्मल स्टील का गेट बनवा लें। अगर आप बाहर लगवा रहे हैं तो 304 ग्रेड से नीचे का आप कभी भी स्टेनलेस स्टील यूज ना करें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। स्टेनलेस स्टील एक आजकल के टाइम पे एक फैशन बनता जा रहा है, लोग खिड़कियों में सब जगह लगाते हैं। तो ऐसे में क्या होता है, लोगों को ठगने का भी बहुत सारे तरीके निकाल रहे हैं, दुकानदार हो चाहे कॉन्ट्रैक्टर हो। ऐसा नहीं कहता कि सभी ठगते हैं, लेकिन कुछ कॉन्ट्रैक्टर ऐसे होते हैं जो ठगने का काम करते हैं। मैंने यहाँ जैसे कि बताया आपको, ब्रांडेड लेंगे तो उसमें बहुत कम चांसेस हैं। प्लस यहाँ पे आपको एक बात का और इंपॉर्टेंट रखना है, गेज का।
गेज क्या है? जो भी आप स्टेनलेस स्टील लेते हैं, काफ़ी बार इसका कॉस्ट बढ़ाने के लिए, इसका वजन बढ़ाने के लिए इसकी चादर को मोटा कर देते हैं, इसकी थिकनेस को मोटा पतला करते हैं। इसमें 16, 18 बहुत सारे गेज के आते हैं। तो बाकी आपको जिस गेज की ज़रूरत है, जिस जितनी मोटाई की ज़रूरत है, जितनी मजबूती की ज़रूरत है, उतना ही मोटा लें, उससे फालतू का नहीं लें। इस बात का ज़रूर ध्यान दें। अगर आप दुकानदार को पहले ही बोल दें मुझे इसी गेज का ही चाहिए, काफ़ी बार क्या होता है कि आपको 16 गेज का चाहिए तो वो 18 गेज का दे देगा, और इससे क्या होगा, आपका वजन बढ़ जाएगा, वजन घट जाएगा, तो इसमें आपका कॉस्ट बढ़ भी सकता है, कॉस्ट बढ़ भी सकता है। और नहीं तो काफ़ी बार क्या होता है कि आपने वजन के हिसाब से नहीं लिया, वजन के हिसाब से ले रहे हैं तो उसमें काफ़ी आपने हैवी लगाया तो वहाँ पे लाइटली वजन का जाकर चुपचाप लगा दिया और आपको बोल दिया कितने केजी का है, उसमें काफ़ी बार ये ठगाबंदी होती है। तो इसलिए इन सब बातों का ध्यान रखें। तो दोस्तों ये मेरी बेसिक नॉलेज थी आज एसएस स्टील के बारे में। आप ज़रूर बताएं कि आपको कैसी लगी वीडियो। मैंने प्रॉपर एसएस स्टील के बारे में चेक करने को लेकर के एक वीडियो डाली हुई है, क्या डिफरेंस है 202 में 304 में, इसका मैंने प्रॉपर वीडियो बनाया हुआ है। आप इसको आई बटन में देख लीजिए और वीडियो के एंड में, जैसे कि अभी एंड हो रही है, यहाँ पे आपको लिंक मिल जाएगा, इस वीडियो को जरूर देखें। इसमें बहुत इंपॉर्टेंट हमने बहुत अच्छी तरह से बताया हुआ है खासकर, तो इसलिए दोस्तों इस वीडियो को जरूर देखें और बताएं अपनी राय इस वीडियो के बारे में, और बताएं कि कैसी लगी आपको वीडियो, अच्छी लगी खराब लगी, वो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख करके, लाइक करके, डिसलाइक करके अपना जो भी ओपिनियन है वो देना बिल्कुल भी ना भूलें। इसका बेनिफिट क्या होता है, हमें बहुत सारा मोटिवेशन मिलता है आपको अच्छी वीडियो देने का। और चाहे तो हमें Instagram, फेसबुक, Twitter जहां चाहे वहां फॉलो कर लें, उन सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, फटाफट जाके फॉलो करें। चलिए दोस्तों, जय हिंद जय भारत, जल्दी ही मिलते हैं अगली और बहुत ज़्यादा नॉलेजफुल वीडियो।